Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everyone. Hopefully you all are doing well. Welcome back to OPD course series 3 Al-Noor Medical Sector. इससे प्रीवियस लेक्चर में ओपीडी कोर्स सीरीज़ थ्री का ही हमने फर्स्ट टॉपिक डिस्कस किया था, जिसमें हमने चिकन पॉक्स को देखा था। आज जो हमने डिस्कस करना है वो है एक्यूट Sinuitis। इससे पहले हमने ओपीडी कोर्स सीरीज़ वन और सीरीज़ टू के रिकॉर्डेड लेक्चर आपको यूट्यूब ऑफिशियल चैनल पे Al-Noor Medical Sector की प्लेलिस्ट में ओपीडी लेक्चर्स के नाम से मिल जाएगा, आप वहाँ पे विजिट कर सकती हैं। सो, आज जो हमने डिस्कस करना है वो है acute sinuitis. Acute sinuitis basically होता क्या है, इसमें क्या सिम्टम्स शो होती हैं, इसको हम किस तरह से डायग्नोज कर सकते हैं और इसका ओवरऑल ट्रीटमेंट क्या है वो हम डिस्कस करेंगे। So let's start. I am your instructor doctor Khadija Altaf. So सबसे पहले हम देख लेते हैं साइनोसिस को। साइनोसिस बेसिकली हमारे पास क्या है, air filled sacs in the skull में हमारे पास एयर फिल्ड सैक्स प्रेजेंट होती हैं, उसको हमने क्या नाम दिया है, साइनोसिस का। अब हम देख लेते हैं हमारे पास टोटल फोर टाइप्स ऑफ क्या है साइनोसिस हमारे ब्रेन में प्रेजेंट है, सॉरी स्कल में प्रेजेंट है। इसमें अगर जो हमारे पास they are located behind the forehead, जो बिहाइंड द फोरहेड प्रेजेंट है उसको हमने क्या नाम दिया है, फ्रंटल साइनस का। फ्रंटल साइनस हमारे पास क्या है, जो कि बिहाइंड द फोरहेड हमारे पास पेयर ऑफ साइनस प्रेजेंट है, जिसको हमने फ्रंटल साइनस कहा है। सेकंड हमारे पास आ जाता है सीरीज ऑफ साइनस प्रेजेंट है आंखों के नीचे, पीछे, आइज के नीचे, ठीक है। ये चीज़ आप देख सकते हैं, ये हमारे पास क्या है, एथेमॉइड साइनोसिस इसको हम कहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है maxillary sinus. Maxillary sinus basically present है नोज के अराउंड, हमारे पास close to the nose pair of sinus present होते हैं। अगर आपको इमेज में देख रहे होंगे ये हमारे पास क्या है, ये है मैक्सिलरी साइनस। और लास्ट वन हमारे पास आ जाता है स्फेनॉइड साइनस, जो कि हमारे पास बिहाइंड द नोज, जिसको हम बिहाइंड द ईयर जो है ना ये प्रेजेंट होता है, ये हमारे पास कौन सा है, स्फेनॉइड साइनस। आपको इमेज में क्लियरली नजर आ रहा होगा। हमने आज जो टॉपिक डिस्कस करना है वो है एक्यूट Sinuitis। बेसिकली आपको इसका ओवरव्यू पता होना चाहिए कि साइनस हमारे पास होता क्या है, साइनस कितने टाइप्स का होता है। फोर टाइप्स ऑफ साइनस जिसके पेयर हमारी फेस पे प्रेजेंट है वो हमारे पास ये है। कौन सा है, फ्रंटल साइनस फर्स्ट आ गया। नेक्स्ट हमारे पास कौन सा आ गया, ethmoid, maxillary sinus and last one is sphenoid sinus. ये साइनस हमारे पास साइनो साइनसेस जो है इनके वर्किंग क्या है, इनके थ्री इंपॉर्टेंट फंक्शन होते हैं। इसमें फर्स्ट हमारे पास क्या आ जाता है कि, कि हमारे स्कल को लाइट करता है। ये होलो जो है ना स्पेसेस होती हैं हमारे स्कल में। इसका फर्स्ट फंक्शन क्या है कि इट लाइटन द स्कल, हमारे स्कल को क्या करता है, लाइटन करता है।
सेकंड इसका फंक्शन अगर मैं आपको बताऊं तो हमारी इम्प्रूव करता है ये वॉइस को, improve voice. And third function इसका क्या है कि इसमें हमारे पास सेल प्रेजेंट होते हैं जिनका फंक्शन क्या होता है, म्यूकस की प्रोडक्शन करना। क्या इनका फंक्शन है साइनसेस का कि म्यूकस की प्रोडक्शन करता है ये साइनस, ठीक है। ये जेली मटेरियल होता है, फ्लूइड होता है जो स्प्रेड करता है। ये म्यूकस कहाँ स्प्रेड करता है, हमारी नोज़ में एंड फेरिक्स रीजन में क्या करता है, स्प्रेड करता है। जब स्प्रेड करता है तो जब हम ब्रीथ लेते हैं तो ये ट्रैप करता है डस्ट को, पोल्यूटेंट को और पैथोजन जो भी है उनको क्या करता है, ट्रैप करता है। और जब हम ड्राई कफ लेते हैं या स्नीजिंग करते हैं तो वो क्या होती है, एक्सट्रैक्ट आउट हो जाता है हमारी बॉडी से। इस तरह हमारे पास जो है ना म्यूकस क्या करता है, हेल्प आउट करता है डस्ट को, पैथोजेंस को एंड पोल्यूटेंट पोल्यूटेंट जो है हमारे पास उनको क्या करता है, हमारे बॉडी से रिमूव करता है। ये हमारे पास ऐसे इसकी वर्किंग चल रही होती है। और कुछ हमारे पास जो बैक्टीरियाज वगैरह या फिर हमारे पास डस्ट वगैरह है, पैथोजन है, उसको हम स्वेलन कर लेते हैं और मूव कर जाता है हमारे माउथ में। ये बेसिकली हमारे पास प्रोसीजर चल रहा होता है साइनसिस में। साइनसिस का ये फंक्शनिंग थ्री इंपॉर्टेंट फंक्शनिंग होती है। फर्स्ट मैंने आपको क्या बताया कि हमारे पास क्या है, ये लाइट करता है स्कल को। सेकंड हमने डिस्कस किया कि ये इम्प्रूव करता है वॉइस को। एंड थर्डली क्या करता है, इसमें कुछ सेल प्रेजेंट होते हैं जो प्रोड्यूस करते हैं म्यूकस को। म्यूकस हमारे पास क्या है कि जेली लाइक मटेरियल फ्लूइड होता है जो हमारी नोज से नोज से क्या कर रहा है, स्प्रेड कर रहा है। हमारे पास कहाँ पे जा रहा है, नोज से फेरिक्स रीजन में जा रहा है। फेरिक्स रीजन में जब जाता है, जब हम ब्रीथ करते हैं तो जो डस्ट है, पोल्यूटेंट्स है, पैथोजेंस है, वो क्या करता है, उनको क्या कर देता है, ट्रैप कर देता है। जब हम ड्राई कफ लेते हैं अदर स्टेप में या फिर स्नीजिंग वगैरह करते हैं तो वो एक्सट्रैक्ट आउट हो जाता है, म्यूकस क्या करता है, ट्रैप करता है। ये हमारे पास था नॉर्मल प्रोसीजर जो साइनसिस में हो रहा था। अब नेक्स्ट जो हमारे पास मेन टॉपिक है वो हमारे पास क्या है कि एक्यूट Sinuitis. Sinuitis आपने जो है इसकी जो हमारे पास वर्ड्स हैं उसी से आप देख सकते हैं। जिसके साथ I T S आता है ना, उसका मतलब होता है इन्फेक्शन हो जाना, इन्फ्लेमेशन हो जाना। तो एक्यूट Sinuitis से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, acute sinuitis is an inflammation of the sinuses. Sinuses की क्या है, इन्फ्लेमेशन हो जाना, उसको हमने क्या कहा है, एक्यूट Sinuitis. अब हमारे पास एक्यूट Sinuitis जो है ये अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट डिसऑर्डर है। अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट कौन सा है हमारे पास, वोकल वो सॉरी जो हमारे पास वोकल कॉर्ड्स हैं उससे ऊपर ऊपर हमारा जो पार्ट है वो है हमारे पास अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट। तो एक्यूट Sinuitis हमारे पास क्या है, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का इन्फ्लेमेशन हो जाना, उसको हमने क्या कहा है, एक्यूट Sinuitis. नेक्स्ट में अगर आप इस इमेज में देख सकें, मैं आपको अगर जूम करके बताऊं तो हमारे पास अगर नॉर्मल साइनसेस देखें ना हम, तो नॉर्मली हमें इस तरह से लिखेंगे। फ्रंटल साइनस का मैंने आपको बताया, एथमॉइड।
मैक्सिलरी साइनस को हमने देखा नॉर्मली हमें इसकी पोजीशन इस तरह से आएगी, लेकिन जब एक्यूट Sinuitis के साथ हम कंपेयर कर रहे हैं, Sinuitis को हम डिस्कस कर रहे हैं, तो इसमें हमारे पास क्या है, इन्फ्लेमेशन हो जाती है। जो साइनसिस हैं, होलो स्पेसेस हैं, कैविटीज़ हैं, उसमें क्या है, इन्फ्लेमेशन हो गई है, जिसकी वजह से क्या होगी, ऑब्स्ट्रक्टेड साइनस ओपनिंग होगी, साइनस की क्या है गया, इन्फ्लेमेशन हो गया, वहाँ पे म्यूकस क्या है, कंस्ट्रिक्ट कर गया, म्यूकस की प्रोडक्शन वहाँ पे ज़्यादा हो गई है और उसमें वहाँ पे क्या हो गया है, साइनस की इन्फ्लेमेशन हो गई है, ये चीज़ हम कह सकते हैं। वहाँ पे स्वेलिंग हो गई है, एडीमा हो गया साइनस का, जो कि हम आगे डिस्कस करेंगे कि क्या क्या कॉजेज़ हैं जिनकी वजह से एक्यूट Sinuitis हो सकता है। So let's start it. Next हमारे पास आप इस इमेज में देख सकते हैं, बहुत प्रोमिनेंटली इसमें एक्सप्लेन किया गया है कि हमारे पास Sinuitis बेसिकली क्या है। एक हमारे पास हेल्दी साइनस के साथ बत-, दिखाया गया और एक हमारे पास क्या है, Sinuitis। Sinuitis क्या है, इन्फ्लेमेशन हो जाना साइनस की, उसके साथ दिखाया गया कि दोनों में डिफरेंस क्या है। तो जैसा कि हमने डिस्कस किए थे साइनसिस का, मैंने आपको बताया था, जिसका ओवरव्यू मैंने आपको दिया था कि ये फोर साइनसिस है, frontal, ethmoid, sphenoid and maxillary sinus. लेकिन जब इन्फ्लेमेशन इन इन साइनस में अगर इन्फ्लेमेशन हो गई है तो उसको हमने नेम दिया है Sinuitis का, ठीक है। और ये फ्लूइड क्या है, यहाँ पे एकोमोडेट होना स्टार्ट हो गया। तो ये हमारे पास टाइप्स ऑफ साइनस भी है इस साइड पे, और जब एक्यू ये Sinuitis हो गया तो उसमें क्या हो गई है, इन्फ्लेमेशन हो गई है साइनस की। नेक्स्ट अगर अब हम देखें तो हमारे पास आ जाते हैं कॉजेस। एक्यूट Sinuitis के क्या कॉजेस हो सकते हैं। Sinuitis हुआ, Sinuitis हमने क्या कहा था, इन्फ्लेमेशन हो जाना साइनस की। एक्यूट, अब हमारे पास फर्स्ट कॉज इसका क्या हो सकता है, common cold. Common cold basically हमारे पास क्या है कि एक वायरस होता है, फ्लू वायरस जिसे हम कहते हैं। जब हमारे पास क्या है वो एंटर होता है बॉडी में तो as an inflammatory response occur होता है। जब इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स बॉडी में अकर होता है तो क्या होगा, नोज में जो कैपिलरीज होती हैं वो डायलेट करती हैं और वहाँ पे क्या हो जाती है, स्वेलिंग हो जाती है, जिसके नतीजे में क्या है कि इसकी वजह से जो है हमारे पास जो है ना ब्लॉक हो जाती हैं साइनसिस, ठीक है। तो ये हमारे पास कॉमन कोल्ड की वजह से भी क्या है, Sinuitis हो सकता है। इसका मैंने आपको जो हमारे पास पैथोफिजियोलॉजी चल रही है, पैथोजेनेसिस चल रही है, वो क्या है, कॉमन कोल्ड हमारे पास क्या है, एक वायरस है, वायरस है तो हमारे पास क्या है, फ्लू वायरस है। इसमें क्या है, जब हमारे पास क्या होगा, कोई भी बॉडी एंटर होगी तो क्या होगा, इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स अकर होगा। इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स जब अकर होगा तो क्या होगा, जो स्मॉल कैपिलरीज है नोज में प्रेजेंट वो डायलेट करेंगी और वहाँ पे स्वेलिंग हो जाएगी, और जहाँ स्वेलिंग होती है वहाँ पे इन्फ्लेमेशन हो जाएगी। तो हमारे पास ये वन मेन कॉज हो गया। सेकंड क्या है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन। बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से भी हमारे पास Sinuitis हो सकता है। कौन से bacteria, streptococcus aureus, streptococcus pneumoniae, influenza virus, इसकी वजह से भी इन, हमारे पास क्या है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से हो सकता है। एलर्जन की वजह से भी क्या है कि कॉमन कॉज है एलर्जन भी Sinuitis का कि इन्फ्लेमेशन हो जाती है साइनस। कॉमन कोल्ड किस तरह है, कोई भी पोलन हमारी क्या गया है बॉडी में गया है तो इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स होगा। जब इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स होगा तो वहाँ पे क्या हो जाएगी, इन्फ्लेमेशन हो जाएगी, स्वेलिंग हो जाएगी, जिसके नतीजे में हमारे पास क्या है, Sinuitis हो सकता है। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है deviated septum. Deviated septum, what is deviated septum? ये आपने वर्ड सुना होगा। डेविएटेड सेप्टम बेसिकली क्या है, हमारे जो नोज के बिटवीन जो है टू सेपरेट करने के लिए बोन प्रेजेंट है जिसको हम नॉस्ट्रिल कहते हैं, अगर वो बोन क्या हो जाए, टेढ़ी हो जाए तो उसके लिए, उसके नतीजे में भी जो है ना Sinuitis हो सकता है कि साइनस की इन्फ्लेमेशन हो सकती है। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है नेज़ल पाइप्स। हमारे पास इसका मतलब हमारे पास क्या आ जाता है कि नेज़ल बोन की क्या है, एबनॉर्मल ग्रोथ स्टार्ट हो गई है। एबनॉर्मल ग्रोथ स्टार्ट हो गई है तो क्या इसका रिजल्ट क्या है कि हमारे पास इन्फ्लेमेशन हो सकती है हमारे साइनस की। ये हमारे पास क्या है, मोस्ट कॉमनेस्ट कॉजेज हैं जो कि साइनसिस, Sinuitis जो है कोज करते हैं, ठीक है। ये हमारे पास बाज़ का जो है इसमें हमारे पास पेशेंट जो है इसके ट्रीटमेंट हम प्लान देते हैं। बाज़ का इसमें सर्जरी की कब ज़रूरत होती है, इन टू केसेस में, जब डेविएटेड सेप्टम हो या फिर ये नेज़ल वाला हो, इसमें सर्जरी रिकमेंड की जाती है। लेकिन विदाउट ट्रीटमेंट भी हमारे पास ये Sinuitis जो है रिजोल्व हो जाता है, पेशेंट विदाउट ट्रीटमेंट भी रिकवर कर जाता है। अब उसमें क्या क्या चीज़ें आएंगी वो हम ट्रीटमेंट प्लान में देखेंगे इंशाल्लाह। नेक्स्ट अब हमारे पास जो है वो है सिम्टम्स, कि what are the symptoms of sinuitis, हम किस तरह इसको कंसीडर करेंगे कि ये Sinuitis है। तो सबसे पहले हमारे पास Sinuitis के पेशेंट में क्या है, डिक्रीज सेंस ऑफ स्मेल, उनको स्मेल जो है ना उसकी क्या हो जाएगी, उसकी सेंस क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। सेकेंडली फीवर, अगर तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो फीवर पेशेंट को साथ होगा। एज you know जब इन्फेक्शन होता है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है तो फीवर लाजमी होता है। स्टफी नोज, स्टफी नोज का हमारे पास क्या मतलब आ जाएगा कि जब हमारे पास म्यूकस की प्रोडक्शन ज़्यादा होगी, ड्रेनेज नहीं हो रही होगी, तो तब क्या है, स्टफी नोज उसे लगेगी। पेशेंट ये कंप्लेन करेगा, उसको ऐसे लग रहा है कि उसकी नाक भरी हुई है, किससे, म्यूकस से। नेक्स्ट क्या है, हेडेक फ्रॉम साइनस प्रेशर। जब हमारे पास साइनस जो है उनमें जो है म्यूकस की प्रोडक्शन ज़्यादा हो जाएगी तो क्या होगा, और स्वेलिंग भी ज़्यादा होगी तो वहाँ पे पेशेंट साइनस पे क्या है, प्रेशर पड़ेगा और पेशेंट को हेडेक फील होगा, ठीक है।
नेक्स्ट हमारे पास कफ आ जाता है, जब स्पूटम डिस्चार्ज नहीं होगा तो पेशेंट को कफ भी हो सकती है। Pain in the block sinus, block sinus में पेन होगी। अब ये स्पेसिफिक भी हो सकता है, हमने फोर टाइप्स ऑफ साइनस पढ़े हैं, लाइक जो बिहाइंड द ईयर जिसको हमने सिफेनॉइड साइनस का है, वहाँ भी पेशेंट को स्वेयर मोस्ट कॉमनली यहीं पर पेन होती है। कौन से साइनस में? एथेमॉइड साइनस में, जो कि हमारे पास ईयर के पास जो है ना प्रेजेंट है, ठीक है। फेशियल पेन होगी, पेशेंट को फेशियल पेन होगी, नोज़ के अराउंड पेन होगी, ठीक है, आइज़ के जो हमारे पास फोरहेड है वहाँ पे पेन होगी। तो ये क्या किस वजह से हो रही है? Sinuitis की वजह से हो रही है, जिसमें इन्फ्लेमेशन हुई हुई है साइनस की। अंडरस्टूड। नेक्स्ट अब हम देख लेते हैं इसकी टाइप्स। टाइप्स बेसिकली हमारे पास फोर टाइप्स ऑफ जो है ना साइनस होते हैं, जिसमें हमारे पास सबसे फर्स्ट टाइप आ जाती है एक्यूट Sinuitis. एक्यूट Sinuitis जो है ना टू टू फोर वीक तक होता है, जिसको हम कंसीडर करते हैं acute sinuitis. Sub acute sinuitis क्या है, जो लास्ट फोर टू ट्वेल्व वीक्स तक के लिए रहता है, उसको हम कहते हैं acute sub acute sinuitis. Chronic sinuitis more than twelve weeks तक रहता है। अब रिकरेंट Sinuitis हमारे पास क्या है, जो हमारे पास ऐसे पेशेंट आपने में भी जो है ऑब्जर्व भी किए हों, उन्हें पूरे साल में रिकरेंट जो है ना उसे क्या होते हैं, Sinuitis होते रहते हैं, एपिसोड ऑफ Sinuitis उन्हें रहते हैं, ठीक है। ईयर में तीन मरतबा हो गया, चार मरतबा हो गया, पाँच मरतबा हो गया, वो पेशेंट टू पेशेंट वेरी कर रहा होता है। लेकिन हमारे पास क्या है कि उन्हें रिकरेंट एक बार हुआ देन वो रिकवर कर गया, देन दोबारा उसे Sinuitis हो गया, ठीक है, उसको हम रिकरेंट Sinuitis कहते हैं। ये हमारे पास फोर टाइप्स थी। अगर हम साइनस की टाइप्स देखें तो वो भी हमारे पास क्या है, फोर टाइप्स हैं, जिसमें हमारे पास कौन सा आ जाता है, frontal, ethmoid, sphenoid and maxillary sinus. But जो टाइप्स हमारे पास किसकी हैं, एक्यूट Sinuitis की हैं, वो भी फोर है, वो है acute, sub acute, chronic and recurrent sinuitis. Next हम इसको किस तरह से डायग्नोज कर सकते हैं, किस तरह से इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं कि ये हमारे पास Sinuitis का पेशेंट है, ठीक है। तो पेशेंट आपके पास फ्लू के साथ आ रहा है, उसे पेन हो रही है, उसे फेशियल पेन हो रही है, उस जैसा कि हमने सिम्टम में पेशेंट आपको यहाँ के कंप्लेन कर रहा है, तो आपने इसको किस तरह से डायग्नोज करना है, तो वो हमारे पास आ जाते हैं। बाज़ दफ़ा हमारे पास ये Sinuitis की कंडीशन में हमें फिजिकल जब हम एग्जामिनेशन करते हैं, जब पेशेंट की हिस्ट्री लेते हैं, उससे हमें अंदाज़ा हो जाता है कि पेशेंट को Sinuitis है। लेकिन कुछ लैब टेस्ट भी हम परफॉर्म करवा सकते हैं। मोस्टली जो है ना डायग्नोस्टिक टेस्ट इसमें परफॉर्म नहीं करवाए जाते हैं। Investigation only needed in presence of red flag. हम उस टाइम ही इन्वेस्टिगेशंस करवाते हैं जब रेड फ्लैग्स प्रेजेंट होते हैं। अब उन रेड फ्लैग्स में क्या क्या आ सकता है जिसके लिए हमें लैब टेस्ट की ज़रूरत पड़ती है, सीटी स्कैन की, एक्सरे की ज़रूरत पड़ती है।
मोस्टली क्या है, इसमें हम टेस्ट नहीं करवाते हैं, लेकिन कुछ अगर रेड फ्लैग्स आप देख रहे हैं, कुछ ऐसे सिम्टम्स देख रहे हैं, then हम लैब टेस्ट जो है ज़रूर प्रिस्क्राइब करते हैं और पेशेंट वो परफॉर्म भी करवाता है। जिसमें सबसे पहले आ जाता है फोकल न्यूरोलॉजिकल डिफेक्ट। अगर तो पेशेंट कंप्लेन कर रहे हैं कि उसके सर में बहुत ज़्यादा सीवियर हेडेक है या फिर फोकल न्यूरोलॉजिकल डिफेक्ट आ रहे हैं, ब्रेन एब्सेस हो गया। ब्रेन एब्सेस बेसिकली क्या है, हमारे पास क्या है, इन्फ्लेमेशन हो जाना, पस हो जाना हमारे पास ब्रेन में, वो हमारे पास ब्रेन एब्सेस है। सीवियर हेडेक, पेशेंट को हेडेक तो ज़रूर होती है Sinuitis में, लेकिन बहुत ज़्यादा सीवियर किस्म की हेडेक है तो ये क्या है, रेड फ्लैग है। इसके अलावा altered mental status, facial oedema, आंखें बहुत ज़्यादा सूज गई हैं, स्वेलिंग हो गई है फेस में। आ, इसके अलावा हमारे पास क्या है, ऑप्थेल्मोलिक कॉम्प्लिकेशन, इसमें क्या है, उसकी जो आइज़ हैं उसमें स्वेलिंग हो गई है, ठीक है, आइज़ बहुत भरी भरी हो गई हैं। उस कंडीशन में हमारे पास ये रेड फ्लैग्स होते हैं जिसमें हम इन्वेस्टिगेशन then ज़रूर करवाते हैं, लैब टेस्ट परफॉर्म करवाते हैं, जिससे हमें अंदाज़ा हो जाता है कि पेशेंट को Sinuitis जो है वो है या कोई अदर प्रॉब्लम भी पेशेंट को हो रही है या कॉम्प्लिकेशंस कोज हो रही हैं, then उसके अकॉर्डिंगली हम उसको ट्रीटमेंट प्लान देते हैं। लेकिन इन सिंपल केस की बात की जाए तो Sinuitis विदाउट ट्रीटमेंट भी रिकवर हो जाता है और इसमें इन्वेस्टिगेशन या लैब टेस्ट की ज़रूरत नहीं पड़ती, बल्कि फिजिकल एग्जामिनेशन के थ्रू ही हम जो है ना उसका डायग्नोसिस बना लेते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं, मैंने आपको जैसे कि पहले भी बताया कि सीटी स्कैन हम परफॉर्म करवा सकते हैं विद और विदाउट कंट्रास्ट। अब सीटी स्कैन में आपको बताऊँ ना आ, तो सीटी स्कैन में लाइक हमारे पास ये साइन साइन लाइक मैं आपको एग्जांपल दूँ कि टू साइनाइट साइनो साइनसेज हैं, ठीक है। तो अगर तो हमारे पास Sinuitis अगर होगा तो यहाँ पे सारी क्या होगी, ये हमें प्रॉपरली नज़र आ रहा होगा। अभी सीटी स्कैन तो नहीं है लेकिन उसमें प्रॉपरली नज़र आ रहा होगा कि म्यूकस की प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा होगी और उसने बिल्कुल ब्लॉक किया होगा साइनस को, जिसकी वजह से हमारे पास क्या है कि एयर भी मूव भी नहीं कर रही और बैक्टीरिया वगैरह वहाँ पे रीग्रो करना स्टार्ट कर देती है, वहाँ पे अपनी ग्रोथ स्टार्ट कर देती हैं। और जो वहाँ पास करेक्ट होगा वो साइनस उसमें बिल्कुल साफली आपको जो है ना नज़र आ रहा होगा, ठीक है। नेक्स्ट हम एक्सरे करवा सकते हैं, लेकिन एक्सरे में इतनी जो है ना एक्यूरेट हमें नहीं जो है ना हम देख सकते हैं, तो इसलिए ज़्यादा जो है ना ये प्रिस्क्राइब नहीं किया जाता, ये रिकमेंड नहीं किया जाता एक्सरे। बट सीटी स्कैन से क्लियरली जो है ना डायग्नोसिस आप बना सकते हैं, क्लियरली उसमें प्रोमिनेंट होते हैं साइनस, जिससे हम देख के बता सकते हैं कि इसमें पेशेंट को क्या कंडीशन चल रही है। नेक्स्ट ट्रीटमेंट प्लान देख लेते हैं कि हमने इसको ट्रीट किस तरह से करना है। है तो ये हमारे पास बहुत सिंपल सा केस, आपके पास साइनस के साथ Sinuitis के साथ पेशेंट आया तो आपने उसको क्या ट्रीटमेंट प्लान देना है, सबसे पहले हम वो देख लेते हैं। अब हमारे पास एक्यूट Sinuitis के साथ पेशेंट आया, मोस्टली जो है ना पेशेंट के हमारे पास क्या है, ये वायरल इन्फेक्शन की वजह से होता है। मोस्टली मोस्टली वायरल इन्फेक्शन ही होती है जिसकी वजह से क्या है Sinuitis कोज होता है। लेकिन अगर अब हम देख लेते हैं लेस देन हमारे पास लास्ट टेन डेज से अगर पेशेंट को है तो हमने तब क्या करना है, इसको वायरल इन्फेक्शन कंसीडर करनी है, दस दिन से कम तक है, ठीक है। और सपोर्टिव केयर उसमें जस्ट देनी है। सपोर्टिव केयर में हमारे पास क्या आ जाएगा कि हम कौन से सपोर्टिव केयर्स देंगे, एंटीहिस्टामिन्स दे सकते हैं, पेन रिलीवर्स देंगे, पायरेटिक देंगे, उसमें हमारे पास ये सपोर्टिव केयर देंगे। प्रीवियस लेक्चर में भी हमने सपोर्टिव केयर के बारे में पता था, वो भी आप देख सकते हैं जाके। अब नेक्स्ट अगर तो हमारे पास ये जो Sinuitis है पेशेंट को मोर देन टेन डेज तक रह रहा है तो हमने उसको क्या कंसीडर करना है कि ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से है। और बैक्टीरियल इन्फेक्शन जब होगा तो हमें उन्हें क्या प्रिस्क्राइब करते हैं, एंटीबायोटिक्स प्रिस्क्राइब करते हैं। तो हम साथ सपोर्टिव केयर भी देंगे और साथ एंटीबायोटिक ट्रीटमेंट भी करवाएंगे। एंटीबायोटिक ट्रीटमेंट बेसिकली हमारे पास जो है ना मोस्टली मोस्टली फाइव से सेवन डेज तक आ, का होता है, ठीक है। तो उसमें हम पेशेंट को एंटीबायोटिक थेरेपी यूज़ करवाएंगे। वो आगे हमारे पास मेडिकेशंस देखेंगे कि कौन सी मेडिकेशंस हम यूज़ करवा सकते हैं। बट हमारे पास अगर टू हम हमने इसमें डिस्कस कर ली, मोस्ट कॉमनली वायरल होता है, लेकिन अगर दस दिन से कम है तो उसमें हमने क्या करवाना है पेशेंट को, आ, हमने जस्ट सपोर्टिव केयर देनी है। लेकिन अगर तो दस दिन से ज़्यादा है बैक्टीरियल इन्फेक्शन उसे कंसीडर करना है और सपोर्टिव केयर के साथ हमने उसे क्या है कि एंटीबायोटिक थेरेपी भी स्टार्ट करवा देनी है। ये हमारे पास टू आ गए। आपने ऐसा केस भी देखा होगा बट जो Sinuitis का पेशेंट है अगर वो दस दिन से रिकवर नहीं करो, उसे हमने सपोर्टिव केयर दिया, उसके बाद हम एंटीबायोटिक ट्रीटमेंट स्टार्ट करवा देते हैं। डायरेक्ट आपने एंटीबायोटिक कभी भी स्टार्ट नहीं करवाना और इसमें एंटीबायोटिक की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। नेक्स्ट अब हम देखें तो हमारे पास सपोर्टिव केयर में क्या आएगा। सपोर्टिव केयर बेसिकली हम क्या दे रहे हैं, ओरल एनाल्जेसिक्स दे रहे हैं और एंटीपायरेटिक्स दे रहे हैं। एंटीपायरेटिक्स दे रहे हैं और क्या दे रहे हैं, एनाल्जेसिक्स दे रहे हैं। एंटीपायरेटिक्स बेसिकली क्या है, फीवर को रिलीव करने के लिए हम यूज़ करवाते हैं, जिसमें हमारे पास जो है ना आप एसिटामाइनोफिन दे सकते हैं, आइबुप्रोफेन दे सकते हैं, नेप्रोक्सिन दे सकते हैं। ये हमारे पास डिफरेंट जो है ना फार्मूला के नाम से के नाम से है और ब्रांड नेम जो है डिफरेंट हो सकते हैं। डिफरेंट ब्रांड के साथ जो है ना आपको किसी भी फार्मेसी शॉप से आ, मिल जाती है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हम ट्रीटमेंट क्या दे सकते हैं, intranasal glucocorticoid sprays. Intranasal glucocorticoid sprays का भी इस्तेमाल करवाया जाता है, जो कि हमारे पास इसमें डिफरेंट आ जाती है मेडिकेशंस, ठीक है, जिसमें हमारे पास जो है ना मोंटेलुकास्ट आ जाता है, ट्राइमाइनोक्लोन आ जाता है। नेक्स्ट अब ये हमारे पास सपोर्टिव केयर आ गई, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है intranasal saline spray. Intranasal saline spray basically हमारे पास क्या है, ये हमारे पास जो है ना म्यूकस को ब्रेक डाउन करने के लिए, थिक म्यूकस, अगर तो आपकी नॉस्ट्रिल्स, ये जो हमारे पास साइनस है इसमें थिक म्यूकस जो है ना उसने क्या कर लिया है, थिक म्यूकस आ गया साइनस में, तो उसकी ब्रेक डाउन के लिए हम क्या करते हैं, इंट्रानेजल सलाइन स्प्रे का इस्तेमाल करते हैं और वो क्या करता है, म्यूकस को क्या कर देता है, ब्रेक डाउन करता है और देन क्या कर देता है, ड्रेन आउट कर देता है म्यूकस को और हमारी जो ड्राई एयरवे होती है उसे मॉइस्चर करता है। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है, आपने ये treatment plan different treatment plan है, आप पेशेंट टू पेशेंट वेरी करते हैं हमने पेशेंट में किस तरह का ट्रीटमेंट प्लान देना है। नेक्स्ट है intranasal decongestant spray. Intranasal decongestant spray basically अब हमारे पास क्या है, ये हमारे पास जो है ना वेसल्स जो कंस्ट्रिक्ट हुई होती हैं ना, कंस्ट्रिक्ट करता है हमारी वेसल्स को, रिड्यूस करता है सिक्रीशंस को। लाइक अब हमारे पास आप पेशेंट बहुत से आपके पास कंप्लेन करेंगे मुझे बहुत ज़्यादा म्यूकस आ रहा है, तो उसमें क्या करते हैं हम डीकॉन्जेस्टेंट देते हैं। डीकॉन्जेस्टेंट क्या करते हैं, कॉन्स्ट्रिक्ट करते हैं हमारी वेसल्स को। वेसल्स को जब कॉन्स्ट्रिक्ट करेंगे तो रिड्यूस होगी सिक्रीशन किसकी, हमारे पास सिक्रीशन रिड्यूस हो जाएगी म्यूकस की। तो इंट्रा नेज़ल डीकॉन्जेस्टेंट स्प्रे हम इस तरह यूज़ करवाते हैं, लेकिन इसका जो है यूज़ थ्री डेज से ज़्यादा नहीं करना है, बिकॉज़ हमने जस्ट जो है ना जो हमारे पास म्यूकस की सिक्रीशन हो रही है उससे क्या करना है, डिक्रीज़ करवाना है, अगर तो हमारे पास बहुत ज़्यादा म्यूकस प्रोडक्शन हो रही है। नेक्स्ट हमारे पास अब आ जाता है एक्यूट वायरल वायरल राइनोसाइनाइटिस। अब वायरल Sinuitis की वजह से अगर हुआ है, वायरल हमने पहले डिस्कस किया था वायरल, तो वायरल इन्फेक्शन है तो उसमें हम जस्ट सपोर्टिव केयर देते हैं या एंटी हिस्टामीन्स। आपने बहुत ज़्यादा, मैंने इसके बारे में पिछले प्रीवियस हमने ओपीडी कोर्स में भी डिस्कस किया है, तो एंटी हिस्टामीन्स हम दे सकते हैं। वायरल इन्फेक्शन अगर है Sinuitis का तो उसमें हम क्या दे रहे हैं, एंटीबायोटिक सॉरी एंटी हिस्टामीन्स का यूज़ करवा रहे हैं। नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास एंटीबायोटिक थेरेपी। एंटीबायोटिक थेरेपी में हम क्या इस्तेमाल करवा रहे हैं वो अब हम देख लेते हैं। एंटीबायोटिक्स जो है ना, अगर तो हमारे पास अदर सपोर्टिव केयर से भी पेशेंट जो है ना रिकवर नहीं हो रहा, do not need treatment. Basically हमें Sinuitis में मैंने आपको पहले कहा था ट्रीटमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ती, ये हमारे पास सेल्फ रिजॉल्विंग होता है। लेकिन अगर पेशेंट को सपोर्टिव केयर भी दी है फिर भी पेशेंट रिकवर नहीं कर रहा, देन हमने क्या है कि पेशेंट को एंटीबायोटिक थेरेपी देनी है। अगर हमारे पास एंटीबायोटिक थेरेपी में हमारे पास कौन सी आती हैं, अगर पेशेंट को क्या सिम्टम्स हैं जब हमने एंटीबायोटिक यूज़ करवानी है, पेशेंट को हाई फीवर है, नेक्स्ट हमारे पास नेज़ल डिस्चार्ज बहुत ज़्यादा है, nasal discharge nasal discharge patient को ज़्यादा है। इसके अलावा फेशियल पेन पेशेंट को है, ठीक है, तो देन हम चार दिनों से ये सब चीज़ें क्या है ज़्यादा है, फोर डेज से क्या है कंटिन्यू है, देन हमने एंटीबायोटिक थेरेपी का यूज़ करवाना है। उससे पहले आपने एंटीबायोटिक थेरेपी नहीं देनी है, ठीक है। एंटीबायोटिक थेरेपी में आपने ये चीज़ का पहले ख्याल रखना है। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है पेनिसिलिन। ये हमारे पास क्या है, एंटीबायोटिक है। अगर तो पेशेंट को क्या है, एलर्जी है पेनिसिलिन से, तो हमने क्या, एलर्जी नहीं है पेनिसिलिन से, सबसे पहले हम वो देख लेते हैं। If they don't have allergy to penicillin then हमने क्या देना है, एमोक्सिलिन का यूज़ करवा सकते हैं। एमोक्सिलिन हम जो है ना 500 एम जी मोस्टली देते हैं टी डी एस और 875 एम जी बी एस देते, बी डी देते हैं। अगर हमारे पास क्या है, एमोक्सिलिन के अलावा हम क्या मेडिकेशन यूज़ करवा सकते हैं, अब वो देख लेते हैं। उसमें हमारे पास क्या है, डॉक्सीसाइक्लिन का यूज़ करवा सकते हैं। डॉक्सीसाइक्लिन उन पेशेंट्स में यूज़ करवाते हैं जिनको पेनिसिलिन से क्या है, एलर्जी होती है, तो उसमें डॉक्सीसाइक्लिन 100 एम जी की यूज़ करवाते हैं बी डी, या फिर सेफेक्सामाइन भी यूज़ करवा सकते हैं। अगर एमोक्सिलिन से, पेनिसिलिन से पेशेंट को एलर्जी है, देन हम इन टू मेडिकेशंस का यूज़ करवाते हैं। इसके अलावा हमारे पास एंटीबायोटिक थेरेपी में एंटीबायोटिक मेडिकेशन जो है उसमें हमारे पास क्लिथ्रोमाइसिन आ जाता है, एजिथ्रोमाइसिन आ जाता है, लेकिन ये जो है ना हम रिकमेंड नहीं करते हैं due to the increase resistance to streptococcus pneumoniae. और ये हमारे पास कुछ मेडिकेशंस थी जो एंटीबायोटिक टैबलेट्स होती हैं, सिरप्स होते हैं। अगर हमारे पास चाइल्ड में यूज़ कर रहे हैं, अगर एडल्ट्स में यूज़ कर रहे हैं, बड़ों में इस्तेमाल कर रहे हैं, तो हमारे पास ये फॉर्मूले के साथ के नाम के साथ आती हैं। और ब्रांड नेम मैंने आपको हर वीडियो में बताया कि ब्रांड नेम जो है हमारे पास चेंज होता रहता है। और एंटीबायोटिक थेरेपी ट्रीटमेंट जैसे कि हमने डिस्कस किया था, एंटीबायोटिक थेरेपी ट्रीटमेंट हमारे पास जो है ना ऑलवेज फाइव टू सेवन डेज़ होगा, ठीक है। इससे ज़्यादा हमने एंटीबायोटिक का ट्रीटमेंट नहीं करना। और आ, मैंने आपको पहले बताया कि सब पेशेंट्स में ज़रूरत नहीं होगी एंटीबायोटिक थेरेपी के, कुछ पेशेंट्स में होगी अगर जिनमें other symptoms, onset of severe symptoms होगी, लाइक हमारे पास फीवर, हाई फीवर रह रहा है, अ, इसके अलावा नेज़ल डिस्चार्ज बहुत ज़्यादा है, फेशियल पेन बहुत ज़्यादा है, तो देन हम एंटीबायोटिक थेरेपी ट्रीटमेंट यूज़ करवाएंगे। और कितनी देर तक के लिए करवाएंगे, फाइव से सेवन डेज़ के लिए ये ट्रीटमेंट यूज़ करवाएंगे। That's all from my side. Hopefully ये लेक्चर आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। हमने Sinuitis को डिस्कस किया बेसिकली कि Sinuitis हमारे पास क्या है, Sinuitis को हम किस तरह से ट्रीट कर सकते हैं। ये डिफरेंट हमारे पास प्लान है, आपने ये सब प्लान पेशेंट को नहीं देने कि आप ये हर चीज़ दे दें, ठीक है। हमने पेशेंट की सिम्टम्स के अकॉर्डिंग उसका ट्रीटमेंट डिसाइड करना है, जिसमें हमने डिफरेंट चीज़ें तो इसमें पढ़ी हैं, लेकिन ट्रीटमेंट जो है पेशेंट टू पेशेंट वेरी करेगा। ये हमने अदर सपोर्टिव केयर्स भी पढ़ी, इंट्रानेजल ग्लूकोकॉर्टिकॉइड स्प्रेज भी पढ़े, ठीक है, और वायरल और बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए कौन सा हमने ट्रीटमेंट प्लान फॉलो करना है वो देखें। ये हमने ज़्यादा ये जो है डिफरेंट हमने मेडिकेशन देखी, लेकिन हमने पेशेंट टू पेशेंट जो मेडिकेशन वेरी करेगी कि हमने उसको क्या प्रिस्क्राइब करनी है। अब नेक्स्ट हमारे पास जो है ना इसमें आ जाता है, अगर मैं आपको बताऊं तो हमारे पास जो है ना एक चीज़ ये भी यूज़ की जाती है, इरिगेशन, नेज़ल सलाइन इरिगेशंस का यूज़ किया जाता है। How to perform nasal saline irrigation, ये बेसिकली हम जो है ना नेज़ल डिस्चार्ज के लिए यूज़ करते हैं। अगर मैं आपको बताऊं, मे बी आपने जो है ना इसको देखा भी हो, ऑब्जर्व भी किया हो या फिर एक्सपीरियंस भी किया हो। How to perform nasal saline irrigation, basically हमारे पास क्या है, आ, अगर हम घर में भी इसका बना के कर सकते हैं। ये Sinuitis के पेशेंट में मोस्टली यूज़ किया जाता है, जो कि बहुत ज़्यादा अफेक्टिव होता है। इसमें आपने क्या करना है, एक ग्लास हमारे पास नॉर्मल सलाइन भी हम यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर नॉर्मल सलाइन नहीं अवेलेबल then हमने क्या करना है, अदर ऑप्शन भी हमारे पास होनी चाहिए। तो उसमें हमारे पास एक ग्लास आपने वाटर का लेना है, उसमें हमने क्या करना है, वाटर लेना है, उसमें ऐड करना है सॉल्ट को, या फिर हम क्या कर सकते हैं सोडियम बाइकार्बोनेट, सोडियम बाइकार्बोनेट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसको हमने क्या करना है, स्टेरिलाइज करना है। स्टेरिलाइज मीन आप बॉयल भी कर सकते हैं, जबकि हम बिकॉज मैंने कहा है कि अगर आपके पास नॉर्मल सलाइन नहीं अवेलेबल, ठीक है, हमने इसको बॉयल कर लिया। उसके बाद हमने क्या करना है, बॉयल करने के बाद उसमें आपने इसको क्या करना है, रूम टेम्परेचर पे रखना है, रूम टेम्परेचर पे रखना है। रूम टेम्परेचर पे हमने रख लिया। जब वो पानी जो हमने ये इस तरह से बनाया है वो ठंडा हो गया, कोल्ड हो गया, देन आपने क्या करना है, थर्टी सीसी की सिरिंज लेनी है। थर्टी सीसी की सिरिंज लेके हमने क्या करना है, उस सिरिंज को आपने क्या कर लेना है, इन उसमें फ्लूइड जो हमने ये बनाया है उसको उसमें इंजेक्ट करना है और वन साइड ऑफ नॉस्ट्रिल से हमने क्या करना है, उसको प्रेशर दे के हमने क्या करना है, इंसर्ट करना है। वन नोज की जो हमारे पास साइड है उधर से डालना है और जो है ना हमने एम हमारा क्या होना चाहिए, aim should be back of head not the top of head. और आपने क्या करना है, सिरिंज को इंसर्ट करना है। लाइक मैं आपको एग्जांपल दूं, एक नाक से, एक नॉस्ट्रिल से आपने क्या करेगा और दूसरे नॉस्ट्रिल नॉस्ट्रिल से हमारे पास क्या है, जो म्यूकस होगा वो सारा क्या हो जाएगा, एक्सक्रीट आउट हो जाएगा, ठीक है, नोज के थ्रू। और एक बार जो आपने सिरिंज यूज़ कर लिया उसने आप उसको आपने रीयूज़ नहीं करना है। ये हमारे पास जो है ना इरिगेशन सिस्टम होता है, नेज़ल सलाइन इरिगेशन। और अगर नॉर्मल सलाइन अवेलेबल है तो नॉर्मल सलाइन हम थर्टी एम जी की सिरिंज में लेंगे, thirty C C sorry thirty C C की सिरिंज में लेंगे और वन नॉस्ट्रिल से हम वन साइड ऑफ नॉस्ट्रिल से क्या करेंगे, अदर साइड ऑफ नॉस्ट्रिल से वो क्या करेगा, म्यूकस भी साथ जो है ड्रेन आउट हो जाएगा और वो सारी जो हमारी साइनस है वो क्लियर हो जाएगी। तो ये प्रोसीजर भी परफॉर्म करवाया जाता है जो कि बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। Uh, that's all from my side. If you have any question then you can ask in the comment box. Uh, इसके अलावा आपने अपनी अटेंडेंस ज़रूर मार्क करनी है comment box में ही यूट्यूब चैनल के।
अब लास्टली हम इसकी समरी डिस्कस कर लेते हैं कि आज के लेक्चर में बेसिकली हमने डिस्कस क्या किया है। सो फर्स्टली हमने जो डिस्कस किया है वो है साइनसिस का। हमने देखा कि वो होती क्या है। सबसे पहले आपको जो आप टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं आपको उसके बारे में पता होना चाहिए कि बेसिकली हम वो पढ़ क्या रहे हैं। तो ये क्या होती है, एयरफील्ड सैक्स स्पेसेस होती हैं स्कल में, फोर टाइप्स की होती हैं हमारे पास, frontal sinus, ethmoid sinus, maxillary sinus and sphenoid sinus. Acute sinuitis क्या होता है कि इन्फ्लेमेशन हो जाना, ये जो साइनसिस है इनमें इन्फ्लेमेशन हो जाता है वो Sinuitis कहलाती हैं। इसके अलावा हमने इसकी इमेज में इन डिटेल डिस्कस किया, इसके कॉजेज़ क्या हो सकते हैं, इसके सिम्टम्स क्या हो सकती हैं कि हम पेशेंट को डायग्नोज करें कि हमारे पास ये ये पेशेंट है तो इसको ये Sinuitis है, तो हमारे पास डिक्रीज उसकी सेंस ऑफ स्मेल हो जाएगी, फीवर होगा अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, स्टफी नोज होगी, कफ होगा, हेडेक होगा क्योंकि प्रेशर जो है साइनस पे बहुत ज़्यादा होगा, पेन होगी, ब्लॉक साइनस क्योंकि ब्लॉकेज हुई हुई है तो पेन होगी, फेशियल पेन भी होगी। टाइप्स ऑफ Sinuitis हमने देखी, acute sinuitis, sub acute, chronic and recurrent sinuitis. आप टाइप्स के अकॉर्डिंगली हमने ट्रीटमेंट जो पीछे डिस्कस किया, आप टाइप्स के अकॉर्डिंगली ट्रीटमेंट देंगे और आपको इसके अकॉर्डिंगली अब कंज्यूम भी हो रहा होगा कि हम किस तरह के ट्रीटमेंट प्लान पेशेंट को दे सकते हैं। डायग्नोसिस हम किस तरह से कर सकते हैं, अगर तो रेड फ्लैग्स आ रहे हैं तो हमने सीटी स्कैन करवाना चाहिए। एक्सरे मोस्टली प्रिस्क्राइब नहीं किया जाता, रिकमेंड नहीं किया जाता है because इसमें इतनी क्लियरेंस नहीं होती है Sinuitis की, साइनसिस की। ट्रीटमेंट हम क्या दे सकते हैं, वायरल अगर इन्फेक्शन है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, सपोर्टिव केयर क्या दे सकते हैं, इंट्रानेजल ग्लूकोकॉर्टिकॉइड स्प्रेज कौन से यूज़ कर सकते हैं, इंट्रानेजल सेलाइन स्प्रे का इस्तेमाल क्यों करते हैं कि वो ब्रेक डाउन करता है म्यूकस को, म्यूकस ताकि ड्रेन आउट हो। इसके अलावा नेज़ल, इंट्रानेजल डीकॉन्जेस्टेंट स्प्रे का यूज़ करवाते हैं जो कि वेसल्स को कंस्ट्रिक्ट कर देता है और रिड्यूस करते हैं सिक्रीशंस को। एंटीवायरल थेरेपी कौन सी देते हैं, इसके अलावा एंटीबायोटिक थेरेपी में हम क्या देते हैं, ये हमने डिस्कस किया। ये हमारे पास आज के लेक्चर की समरी थी। होपफुली आपके लिए ये लेक्चर बहुत इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। इंशाअल्लाह आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट लेक्चर में। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।